नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कंपटीशन गुरु एप्लीकेशन पे। लाइव नहीं हुआ? कमेंट में आ जाओ भाई जल्दी से, कमेंट में आओ जल्दी से, आओ भाई जल्दी से, खूबसूरत तरीके से आ जाओ सब लोग कमेंट्स में। नमस्कार भाई, नमस्कार, स्वागत स्वागत, सबका स्वागत है। कैसे कैसा चल रहा है सबका माहौल? बढ़िया तरीके से पढ़ लिख रहे हो क्या ऐसे ही मजे ले रहे हो बस जिंदगी के, जिंदगी के मजे ले रहे हो, पढ़ लिख रहे हो थोड़े बहुत? भाई बताओ, बोलो कुछ, पढ़ रहे हो? चलो बढ़िया, पढ़ते रहो यार, पढ़ने से ही कुछ होने वाला है, पढ़ोगे नहीं तो कुछ भी नहीं होगा, है ना। पढ़ना थोड़ा सा है, पढ़ो पहले, फिर चीज़ें अपने आप ब्याह ब्याह हो जाएगा फिर आसानी से, नहीं तो कोई नहीं पूछ रहा फिर आपको। सही है, ठीक है। तो आज geography की क्लास है, भूगोल की। हाँ आपको पता ही है geography की क्लास चल रही है लगातार। तो मैं आपको आज इसमें करा देता हूँ भारत के darre, ठीक है ना, passes of India, passes of India यानी कि भारत के darre. darre क्या मतलब है भाई, darre क्या होता है, darre क्या होता है? तो आप कह सकते हो, पहले माउंटेनियस पास की अगर मैं बात करता हूं तो जैसे मान के चलो ये एक पर्वत है, ये दूसरा पर्वत है, इन पर्वतों के बीच का प्राकृतिक रास्ता, पर्वतों के बीच से होके जाने वाला प्राकृतिक रास्ता। पर्वत तो बहुत घने ऐसे थोड़ी है, पर्वत पे पर्वत है फिर खाइए, पर्वत के ऊपर चढ़ोगे फिर नीचे उतरोगे, तो क्या क्या कहीं पे रास्ता बना होता है, पर्वत के दो पर्वतों के बीच में, घाटियों के बीच में एक रास्ता जा रहा होता है प्राकृतिक रूप से, नेचुरली, उसी को पास या दर्रा कहते हैं। तो आप समझ सकते हैं क्या चीज़ है, कैसे कह सकते हैं, दो दो पर्वतों के बीच के बीच स्थित स्थित प्राकृतिक मार्ग, इसी को दर्रा कहते हैं। यानी कि इंग्लिश में अगर आप कहना चाहते हैं natural route between two mountains, natural route between two mountain is known as pass, उसी को पास कहते हैं, तो उसी को दर्रा कह देते हैं। ठीक है, किस चीज के लिए फेमस होता है? It is it is important किसके लिए? फॉर ट्रेड एंड टूरिज्म, यानी कि किस किस के लिए यह है? व्यापार तथा व्यापार तथा टूरिज्म, पर्यटन के लिए महत्वपूर्ण है या उपयोगी है।
व्यापार तथा परिवहन के लिए उपयोगी है, व्यापार के लिए और परिवहन के लिए उपयोगी होता है। It is important for trade and tourism, ठीक है। पास किस किस चीज़ के लिए, इन दोनों चीज़ों के लिए इंपॉर्टेंट होता है, सही है भैया। और क्या कह सकते हो, जो पास होता है यानी कि जो दर्रा होता है ना, राजस्थान में से नाल कहते हैं। कोई राजस्थान से है क्लास में तो उसको पता होगा। It is known as Nal, Nal, N double A L, Nal in Rajasthan. Rajasthan यानी आप क्या कह सकते हो, darre को क्या कहते हैं राजस्थान में? राजस्थान में मैं darre को नाल कहते हैं, नाल, नाल कहते हैं। राजस्थान में darre को क्या कहते हैं? नाल कहते हैं, ठीक है ना। तो darre के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैंने आपको बताई हैं, एक बार लिख लो इनको, इंपॉर्टेंट बातें हैं, याद रहनी चाहिए, पता तो होना चाहिए एटलीस्ट आपको इन सारी बातों के बारे में, ठीक है। हो गया, लिख लिया। चलो अब स्टेट वाइज हम इनको कराते हैं आपको, स्टेट वाइज यानी कि स्टेट वाइज का अर्थ हो गया कैसे राज्य के मुताबिक कराते हैं, ठीक है। तो पहले आ जाओ जम्मू कश्मीर के दर्रों पर। जम्मू कश्मीर के अब तो अलग अलग हो गए, लद्दाख पे आ जाओ। लद्दाख जम्मू कश्मीर दोनों अलग हो गए, तो लद्दाख के दर, दर्रों की बात आपसे करते हैं, समझो ध्यान से, सब लोग आओ ध्यान से। भारत का थोड़ा ऊपर से मैप ड्रॉ करते हैं, भारत का थोड़ा सा मैप ड्रॉ कर लें क्या, देखो भैया ध्यान से। चलो मैंने क्या बनाया है, जम्मू कश्मीर बनाया बना दिया, ठीक है जी, जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर के बारे में बात करते हैं तो ये है जम्मू कश्मीर, ये हिमाचल प्रदेश है यहाँ पे, फिर ये उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, फिर ये कौन सा आ जाएगा, पंजाब या राजस्थान, हरियाणा, ठीक है, इस तरीके से। सुनो ध्यान से। अब मैं आपसे क्या कहता हूँ, यहाँ पे लद्दाख की क्या पोजीशन है, ये लद्दाख की पोजीशन है, ये लद्दाख है, ठीक है जी, लद्दाख है। अब इसमें दूसरे पेन से बनाता हूँ, तो यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं, यहाँ पे एक दर्रा है, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक पास है दर्रा, एक यहाँ पे, ठीक है, और एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। ये कौन सा, खुंजरेवा दर्रा, खुंजरेवा, खुंज रेवा। ये कौन सा? अघिल, अघिल दर्रा। ये कौन सा? काराकोरम, काराकोरम दर्रा है, ठीक है जी। ये कौन सा? बुर्जिल, बुर्जिल, ठीक है। ये कौन सा? जोजिला, जोजिला पास है, ठीक है जी। इन दर्रों की पहले आपसे बात कर लेते हैं, जोजिला पास तक की बात कर लेते हैं। तो खुंजरेवा, अघिल और काराकोरम। खुंजरेवा, खुंजरेवा, खुंज रेवा दर्रा, और दूसरा कौन सा? अघिल दर्रा, अघिल पास, अघिल दर्रा, अघिल दर्रा, और कौन सा? काराकोरम दर्रा, काराकोरम पास यानी काराकोरम दर्रा, ठीक है। ये तीन darre, काराकोरम दर्रा, अघिल दर्रा और खुंजरेवा दर्रा, ये तीनों दर्रों की पहले बात कर लेते हैं। ये तीनों के तीनों भारत से चाइना को जोड़ते हैं। पहली बात तो आप ये समझ सकते हो, connect India to China, India to China. ये तीनों darre भारत को चीन से जोड़ते हैं। ये तीनों darre क्या करते हैं? यह तीनों darre, यह तीनों darre भारत को भारत को चीन से जोड़ते हैं। पहली बात तो यह है, ठीक है जी। तीनों darre भारत को चीन से जोड़ते हैं, तीनों darre भारत को चीन से जोड़ते हैं। ये जो तीसरा वाला जो दर्रा है काराकोरम, ये मुख्य रूप से भारत को चीन से जोड़ता है और इससे सड़क मार्ग भी जाता है। तीसरे यानी काराकोरम की मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, काराकोरम की बात कर रहा हूं। इस darre से इस darre से भारत से चीन को एक सड़क मार्ग जाता है, एक सड़क मार्ग जाता है। तो कौन से darre से सड़क मार्ग जाता है ऐसे करके सवाल आ जाए तो फिर काराकोरम darre से जो है रास्ता जाता है, सड़क मार्ग जाता है। It is the highest pass of India, यह भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है। यह है कौन सा? काराकोरम। यह भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है, ऊंचा दर्रा है, यानी क्या कह सकते हो, highest highest pass of India and that is Karakoram, Highest pass of India कौन सा है? काराकोरम। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा, भारत के सबसे ऊंचे darre का नाम है काराकोरम। बोलो क्लियर है इतना? इतनी बात समझ में आ रही है? भारत के सबसे ऊंचे darre का नाम क्या है? काराकोरम दर्रा। इसकी बात कर लेते हैं बुर्जिल की। ये क्या करता है? पीओके से इंडिया को जोड़ता है, ये गिलगित से लद्दाख को जोड़ता है, ऐसे भी कर सकते हो। तो चौथा कौन सा? बुर्जिल की बात कर लेते हैं। बुर्जिल दर्रा, बुर्जिल दर्रा, B U R J H I L या जी I L भी लिख सकते हैं, कैसे भी करके लिखा हुआ है कई जगह। पास, इसकी बात कर लेते हैं। तो ये क्या करता है? यह है पीओके से पीओके से इंडिया को, पीओके से इंडिया को जोड़ता है, पीओके से इंडिया को जोड़ता है, ठीक है। It connects P O K to India, यानी कि आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो। कैसे समझ सकते हो? It connects P O K to India को कैसे समझ सकते हो? पीओके में कौन सा पार्ट? गिलगित, गिलगित, और इंडिया का कौन सा पार्ट? लद्दाख। गिलगित से लद्दाख को जोड़ता है, ऐसे भी समझ सकते हो आप। ये क्या करता है? गिलगित से लद्दाख को जोड़ता है, गिलगित से लद्दाख को जोड़ता है, ठीक है जी। कौन सा? बुर्जिल दर्रा। इतना समझ आ रहा है? इतना लिखो। चलो पहले जोजिला के बारे में बात कर लेते हैं, जोजिला darre के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे तो सुनो, यहाँ पे तो है क्या चीज़ है? लेह, लेह। यहाँ पे श्रीनगर, ठीक। यहाँ पे कश्मीर में कौन सा? जम्मू, जम्मू। फिर यहाँ पे एक दर्रा पड़ेगा, इसकी बात करेंगे आपसे, ठीक है। चलो इतना लिखो पहले, फिर जोजिला की बात करता हूँ मैं आपसे, इसको मिटा के, ठीक है। इतना लिख लो पहले जल्दी से। हो गया? हुआ भैया? जल्दी जल्दी करो, जल्दी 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 करो, जल्दी जल्दी करो भैया, जल्दी जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी, स्पीड से करो, स्पीड से करो, स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से करना है, स्पीड से, स्पीड से करो, स्पीड से। हो गया? लिख चुके?
चलिए आ जाओ, हटा दूं, सुनो थोड़ा सा हटा देते हैं, फिर ये जम्मू कश्मीर के लद्दाख के ख़त्म हो जाएंगे। कौन सा कहाँ पे आपको सबका पता चल रहा है, कौन सा कहाँ पे, मैप से सब पता चल रहा है आपको। अगर मैं बात करता हूँ जोजिला darre की, जोजिला की, जोजिले darre की बात करता हूँ, जोजिला दर्रा, जोजिला पास की बात करता हूँ, जोजिले darre की, तो ये क्या करता है? It connects Srinagar to Leh. यह है श्रीनगर से श्रीनगर से लेह को जोड़ता है, श्रीनगर से लेह को जोड़ता है। It connects Srinagar to Leh, ठीक है, ऐसे इंग्लिश में भी आप लिख सकते हो। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात, शीत ऋतु में पूरा बर्फ से ढक जाता है, ठीक है। लद्दाख का कौन सा दर्रा शीत ऋतु में बर्फ से पूरा ढक जाता है? तो उत्तर कौन सा है? जोजिला दर्रा। It covered by snow, it covered by snow in winters, यानी कि आप क्या कह सकते हो, यह है शीत ऋतु में, शीत ऋतु में बर्फ से पूरा ढक जाता है, शीत ऋतु में बर्फ से पूरा ढक जाता, शीत ऋतु में बर्फ से पूरा ढक जाता है। ये जो है शीत ऋतु में बर्फ से पूरा ढक जाता है, ठीक है जी। यहां पे एक और दर्रा है श्रीनगर और जम्मू के बीच में, इसका नाम क्या है? बनिहाल दर्रा, ठीक है। बनिहाल के बारे में और बात कर लेते हैं। बनिहाल दर्रा कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में बनिहाल दर्रा है यहाँ पे, ठीक है जी। बनिहाल darre की बात कर लेते हैं, इसको हटा रहे हैं, बनिहाल darre की फिर आपसे चर्चा करते हैं, बनिहाल darre की, ठीक है भैया। बनिहाल की बात करते हैं, बनिहाल दर्रा की बात करते हैं। बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रा, बनिहाल, बनिहाल पास, बनिहाल दर्रा। ये क्या करता है? ये जम्मू से श्रीनगर को जोड़ता है, श्रीनगर से लेह को जोजिला जोड़ता है और जम्मू से श्रीनगर को बनिहाल जोड़ता है। यह है यह है जम्मू से जम्मू से किसको जोड़ता है? श्रीनगर को। यह जम्मू से श्रीनगर को जोड़ता है, जम्मू से श्रीनगर को जोड़ता है। कौन सा वाला? बनिहाल दर्रा जो है ये क्या करता है? जम्मू से श्रीनगर को जोड़ता है। बनिहाल दर्रा जो जम्मू से श्रीनगर को जोड़ता है, ठीक है। अच्छा, एक सवाल आता है, जवाहर सुरंग जो है वो कहां से गुजरती है? तो इसी darre से गुजरती है। जवाहर सुरंग इंपॉर्टेंट है, जवाहर सुरंग, जवाहर सुरंग इसी darre से गुजरती है। जवाहर सुरंग इसी darre से इसी darre से गुजरती है। जवाहर सुरंग इसी darre से गुजरती है। लिख लो इसको जल्दी जल्दी। यह श्रीनगर से, जोजिला के बारे में लिख लो, यह श्रीनगर से लेह को जोड़ता है। It connects Srinagar to Leh, it covered by snow in winters. यह शीत ऋतु में पूरा बर्फ से ढक जाता है। बनिहाल पास क्या करता है? It connects Jammu to Srinagar and Jawahar tunnel is passes from this pass. ठीक है, हो गया। आगे बढ़े, इसको हटा देते हैं और आगे चलते हैं हिमाचल प्रदेश के दर्रों पर। ठीक है भैया, हिमाचल प्रदेश के दर्रों पर चलते हैं। मैप बना लिया होगा ना आपने, मैप बना लिया होगा, नहीं बनाया हो तो बैक करके बाद में बना लेना। अब आगे की कहानी सुनो, जगह छोड़ लो। ठीक है, आगे की कहानी सुनो ध्यान से। हिमाचल प्रदेश के दर्रों की बात करते हैं। हिमाचल प्रदेश के darre, हिमाचल हिमाचल प्रदेश के दर्रों की बात करते हैं। पास तो चल ही रहे हैं, उसको क्या लिखूं, समझो थोड़ा सा मैप पे, मैप पे समझो, मैप पे समझो, सब लोग ध्यान से आओ, सुनो। यहां पे क्या हो गया, जम्मू कश्मीर, ठीक है जी, ये ये है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश यहां पे, सही। अब यहां पे है एक दर्रा, एक है यहां पे और एक है यहां पे, ठीक है। ये कौन सा है? ये है रोहतांग दर्रा, रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा। यह शिपकीला दर्रा, शिपकीला दर्रा। ये कौन सा? Bara-lacha-la, Bara-lacha दर्रा। इन सब की बात कर रहे हैं आपसे, ठीक है जी। एक तरफ से लेके चलेंगे, कहां पे? हिमाचल प्रदेश के darre हैं तीनों के तीनों। तो पहले बात कर लेता हूं Bara-lacha-la की। बारा लाचाला पास, Bara-lacha-la पास की बात कर लेता हूं। Bara-lacha-la पास क्या करता है? It connects Himachal Pradesh to Jammu Kashmir, आप लद्दाख कह सकते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि यह क्या करता है, यह हिमाचल प्रदेश को किससे जोड़ता है? लेह से जोड़ता है, या आप ये कह सकते हो लद्दाख से जोड़ता है, जम्मू कश्मीर से जोड़ता है, ऐसे आप कह सकते हो। क्या कह सकते हो कि ये वाला जो Bara-lacha-la दर्रा है, हिमाचल प्रदेश तो है ही नीचे, यहाँ पे क्या आता है? लेह आता है। तो आप कह सकते हो यह है यह है हिमाचल हिमाचल प्रदेश को हिमाचल प्रदेश को लेह से जोड़ता है, लेह से जोड़ता है।
चिनाब नदी इसी darre से निकलती है। Chenab, Chenab river originates originates from this pass, from this pass, यानी कि चिनाब नदी, चिनाब नदी इसी darre से निकलती है। चिनाब नदी इसी darre से निकलती है। बोलो समझ में आ रहा है? आ रहा है समझ में? क्या कमेंट कर रहे हो भैया? थोड़ा आराम से, आराम से करो, थोड़ा होश में रहो, ठीक है, होश में रहो, थोड़ा सा पढ़ लो। माउंटेन और हिल में क्या अंतर होता है? तेरे लिए कोई अंतर नहीं होता, छोड़ दो, तू क्या करेगा जान के। पास क्या होता है? पास होता है पास फेल, पास हो जाते हैं फेल हो जाते हैं, उसको पास कहते हैं, ठीक है, ओके। इतना ही बस, इतना ही है तेरे लिए, इतना ही समझ तू, ज़्यादा मत समझ। चिनाब नदी इसी darre से निकलती है। समझ में आ गया? सर मजाक क्यों कर रहे हो? मजाक क्यों करेंगे? तू कौन लगती है मेरी? देख रहे हो इसको क्या कह रहा है ये लड़का है वैसे, मजाक क्यों कर रहे हो? इससे मजाक करेंगे। देखो ध्यान से, चिनाब नदी क्या करती है? इसी darre से निकलती है, ठीक। आगे बढ़ो, इस पे आ जाओ, रोहतांग पे, रोहतांग पास पे आ जाओ, रोहतांग darre पे, रोहतांग पास, रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा। अब ये रोहतांग पास एंड रोहतांग दर्रा है, तो पहले इस रोहतांग वर्ड का मतलब समझो। जो रोहतांग वर्ड है इसका मतलब होता है लाशों का ढेर, लाशों का ढेर। कौन सी भाषा में? तिब्बतियन भाषा में। तिब्बत भाषा का वर्ड है क्या चीज? रोहतांग, रोहतांग, जिसका हिंदी में क्या मतलब होता है? लाशों का ढेर। अब ऐसा क्यों कहा गया इसको? ऐसा इसलिए कहा गया कि एक जोरावर सिंह नाम का एक किंग था, एक राजा था, और वह तिब्बत से इधर हिमाचल प्रदेश में आ रहा था, पूरी सेना के साथ में आ रहा था। तो जब यहाँ पे आ रहा था, यहाँ तिब्बत से हिमाचल प्रदेश में आया, तो जब इस जगह पे पहुंच रहा था, इस darre पे था, तो इस darre से होकर गुजर रहा था, तो बहुत भयंकर स्नोफॉल हुआ, हिमपात हुआ, बहुत भयंकर बर्फबारी हुई, और इस बर्फबारी में राजा सहित पूरी सेना दब गई। कई हजारों की संख्या थी सेना की, सारी की सारी एक साथ दब गई। जब एक साथ दब गई तो दब के ईश्वर को प्यारे हो गए सभी के सभी। अब जब शीत ऋतु गई और जब गर्मी की समर सीजन आया तो क्या हुआ, वो बहने लगा। कौन कौन बहने लगा? वो जो बर्फ पिघल जो थी वो बहने लगी। और जब बर्फ बहने लगी तो उसमें से क्या आदमियों के ढेर दिखाई दिए, बहुत पर्वत के तरीके से आदमियों का ढेर लगा हुआ था एक तरफ से, लाश ही लाश उसमें दिखाई दे रही थी, उस बर्फ में से निकलती लाश ही लाश दिखाई दे रही थी बहुत समय बाद। तो तब कहता अरे ये क्या हो रहा है, यहाँ से लाशें कैसे इतनी सारी आ रही हैं?
तो इस कारण से इसको बोला था रोहतांग, मतलब लाशों का ढेर, इसी कारण से इसको बोला गया। कहाँ पे ये? हिमाचल प्रदेश में। क्या करता है ये, क्या करता है? तिब्बत से हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है। ऐसे आप समझ सकते हैं, तिब्बत से हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है। रावी नदी और ब्यास नदी यहीं से निकलती हैं, रावी तथा ब्यास नदी, रावी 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 तथा ब्यास नदी, ब्यास नदी इसी darre से निकलती हैं। रावी तथा ब्यास नदी इसी darre से निकलती हैं। ये क्या करता है? लाहौल घाटी से कुल्लू घाटी को जोड़ता है। ये मान सकते हैं आप, पेपर में पढ़ा होगा, बताइए कौन सा दर्रा? लाहौल घाटी तिब्बत से तो यहाँ आता ही है, इसके अलावा यह है, यह है, इसी की बात कर रहे हैं रोहतांग की, ठीक है, रोहतांग की बात कर रहे हैं। लाहौल घाटी से, लाहौल घाटी पढ़ा होगा आपने कहीं पे पहले जरूर, लाहौल घाटी से कुल्लू घाटी को जोड़ता है, लाहौल घाटी से कुल्लू घाटी को जोड़ता है, जोड़ता है। इस पे आ जाओ शिपकिला पे। शिपकिला darre की बात करते हैं। शिपकिला दर्रा, शिपकिला पास, शिपकिला पास, शिपकिला दर्रा, इसकी बात कर लेते हैं। ये क्या करता है? ये तिब्बत से और हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है और सतलज नदी यहां से निकलती है, ठीक है। यह क्या करता है? यह है it connects it connect Tibet to Himachal Pradesh, Tibet से हिमाचल प्रदेश को जोड़ता है। और दूसरी बात मैंने क्या बताई है इसमें से, Sutlej river, Sutlej river originates from here, यानी सतलज नदी इसी darre से निकलती है, सतलज नदी इसी darre से निकलती है। जो सतलज नदी है वो इसी darre से निकलती है। बोलो क्लियर है? सतलज नदी इसी darre से निकलती है और हिमाचल प्रदेश में ये है। इतना क्लियर है? लिखो चलो इसको, इतना आप लिखो जल्दी जल्दी, सारे के सारे लोग इतना कंप्लीट करिए फिर आगे बढ़ेंगे। इतना लिखो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। इतना लिखो जल्दी से, जल्दी से लिखो, इतना जल्दी से लिखो, जल्दी से लिखो, जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से लिखो भैया, जल्दी से लिखो, जल्दी से, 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 जल्दी से लिखो, जल्दी से, जल्दी से। हो गया क्या? आगे बढ़ना चाहिए? हटाएं? बताओ जल्दी, हुआ नहीं हुआ? जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी लिखो, हटाते हैं फिर इसको।
उत्तराखंड के दर्रों पे आ जाओ, उत्तराखंड पे आ जाओ, ठीक है। मैप बना लिया ये, जल्दी बोलो, मैप बना लिया? हटाते हैं फिर इसको, मैप मैप को, उत्तराखंड का मैप बनाते हैं। फिर आप एक मैप में ही सारे बना सकते हो, मैं अलग से बना देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। आप तो एक ही डायग्राम में इनको बना सकते हैं सबको, एक ही डायग्राम बड़ा सा बना के सबको लिख सकते हैं। मैं तो आपकी कंफ्यूजन ना हो इस वजह से अलग अलग बना रहा हूँ, ठीक है जी। यहाँ पे है उत्तराखंड, यू के, यूनाइटेड किंगडम मत समझ लेना। यहाँ पे उत्तराखंड के तीन darre हैं, कौन कौन सा? माना, नीति और लिपुलेख दर्रा, ठीक है। तो पहला कौन सा? माना दर्रा और लिपु, ये तीन darre, माना पास, माना पास, माना दर्रा, ठीक, नीति दर्रा, नीति पास यानी नीति दर्रा, और तीसरा है लिपुलेख दर्रा, लिपुलेख पास, लिपुलेख दर्रा। इसे हिंदी में भी लिख देता हूं, लिपुलेख दर्रा। ये दोनों क्या करते हैं? ये तिब्बत से यू के को यानी उत्तराखंड को जोड़ते हैं। ये तिब्बत से तिब्बत से उत्तराखंड को जोड़ते हैं, तिब्बत से उत्तराखंड को जोड़ते हैं, तिब्बत से उत्तराखंड को जोड़ते हैं। और ये क्या करता है लिपुलेख दर्रा? इसके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है? कैलाश मानसरोवर रास्ता यहां से जाता है, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। कैलाश मानसरोवर, मानसरोवर मार्ग यहां स्थित है या यहां से जाता है। क्या लिख सकते हैं? Kailash Mansarovar route passes from here, passes from here, ऐसे लिख सकते हैं। जल्दी से लिखो, जल्दी से लिखो इसको, जल्दी से लिखो। हो गया, बस इतना ही है इसमें, जल्दी से, बस इतना इतना ही था इसमें आ, जो है उत्तराखंड में। फिर आगे चलते हैं सिक्किम की तरफ, ठीक है, सिक्किम की तरफ चलते हैं, सिक्किम की तरफ, सिक्किम की तरफ चलते हैं, सिक्किम की तरफ चलते हैं, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से, ठीक है। फिर सिक्किम की तरफ, सिक्किम की तरफ चलते हैं।
हो गया, हटाएं हटाएं ना, चलो हटाते हैं, जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी। चलो भैया आ जाओ, सिक्किम के दर्रों पे आ जाओ। सिक्किम के darre जल्दी जल्दी खत्म कर लेते हैं सबको। सिक्किम के दर्रों पे आ जाओ, सिक्किम के दर्रों पे आओ भाई। भारत के इस साइड वाले नक्शे को थोड़ा ड्रॉ कर लेते हैं। ये है सिक्किम, भूटान, और फिर आप ऐसे करके चले जाएंगे, ठीक है जी, अरुणाचल प्रदेश आ जाएगा। ये सिक्किम है, सिक्किम, ठीक। यहाँ पे दो दर्रों की बात कर लेते हैं। कौन कौन से darre हैं जो दोनों मैंने बनाए? सिक्किम के darre, पासेस ऑफ सिक्किम, सिक्किम की बात कर रहे हैं, सिक्किम की। तो एक तो कौन सा, पहले तो कौन सा, जिलीपला और नाथुला, ठीक है, ये दोनों दर्रों की हम बात कर रहे हैं, जिलीपला और नाथुला, इन दोनों दर्रों की बात करेंगे किसमें, सिक्किम में, जिलीपला की और नाथुला की। तो पहले तो जिलीपला को देख लेते हैं, जिलीपला नाथुला, ठीक है, बस ये दोनों, और कुछ है नहीं इसमें खास। जिलीपला, जिलीपला दर्रा, और दूसरा समझ लो आप नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा, नाथुला दर्रा। अब ये क्या करता है जिलीपला दर्रा, यह है सिक्किम से, सिक्किम से तिब्बत को जोड़ता है, सिक्किम से तिब्बत को जोड़ता है। यह भी सिक्किम से तिब्बत को जोड़ता है, यह भी सिक्किम से तिब्बत को जोड़ता है, तिब्बत को जोड़ता है। पुराने समय में क्या होता था, पुराने टाइम में यहां से रेशम का व्यापार होता था, रेशम का व्यापार होता था चीन के साथ, तिब्बत के साथ, इसी नाथुला darre से होकर के होता था। तो इसको रेशम मार्ग भी कहा गया है, रेशम मार्ग या सिल्क रूट कहा गया है, सिल्क रूट, ठीक। इसके अलावा उन्नीस सौ बासठ में जब भारत का चीन से युद्ध हुआ तो it was closed, it was closed and reopened in दो हज़ार छह, रीओपन्ड, दोबारा इसको खोला गया। बोलो इतना समझ में आया, इतनी बात हुई क्लियर, कोई डाउट तो नहीं? साधारण साधारण बात है, लिख लो इसको, सिक्किम को, सिक्किम को कंप्लीट करो जल्दी जल्दी। पुनः खोल दिया गया दो हज़ार छह में। अब अगले की तरफ हम आ रहे हैं, नेक्स्ट की तरफ, जल्दी लिखो, जल्दी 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 जल्दी।
जल्दी जल्दी लिख लो भैया, जल्दी जल्दी लिख लो, जल्दी जल्दी लिख लो भैया, जल्दी जल्दी लिख लो, लिख लो लिख लो जल्दी जल्दी लिख लो, लिख लो जल्दी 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 लिख लो। हो गया ना? कोई डाउट तो नहीं बच रहा आपका? क्लियर एकदम से, पक्का? बहुत सुंदर लोग हैं भाई, गजब के, एकदम से गजब के लोग हैं भैया। आओ भैया आगे ध्यान से आ जाओ, सब लोग आ जाओ। अरुणाचल प्रदेश के दर्रों पे आ जाओ। अरुणाचल प्रदेश के darre लिख लिया होगा आपने, आसानी से लिख लिया होगा। अरुणाचल प्रदेश के दर्रों पे आ जाओ, ठीक है जी। अरुणाचल प्रदेश के darre, थोड़ा इसको बनाते हैं इधर पे, देखो ध्यान से। अरुणाचल प्रदेश यहाँ थोड़ा इसको घुमा घुमा के ले जाते हैं, थोड़ा घूम घाम के जा रहा है, ठीक है जी। ये अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, असम, ठीक। तो यहाँ darre हैं, ठीक है जी। यहाँ तो नहीं है, यहाँ है, एक यहाँ भी बना देते हैं, ठीक है। बोमला, बोमडीला, यांगयुप, दीफू, तुजू, इनकी बात करते हैं आपसे, सुनो ध्यान से। तो पहले इस पे आ जाओ यांगयुप पे। ये यांगयुप है, यहाँ पे यांगयुप दर्रा, ये है बोमला, बोमडीला, यांगयुप, दीफू, तुजू, ठीक है। इसको खत्म कर देते हैं पहले। तुजू दर्रा कहाँ पे? मणिपुर में, मणिपुर में, मणिपुर। तुजू दर्रा कहाँ स्थित है? मणिपुर में। यह है मणिपुर में है, मणिपुर में है। इसकी कहानी खत्म। अरुणाचल प्रदेश के दर्रों की बात कर रहे हैं अब। अरुणाचल प्रदेश के दर्रों की बात कर रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश के darre, अरुणाचल प्रदेश पास तो हम पढ़ा ही रहे हैं अरुणाचल प्रदेश के, सुनो ध्यान से। पहले बात कर लेते हैं यांगयुप, यांगयुप पास दर्रा, इसकी बात करते हैं यांगयुप darre की। कहां पे स्थित है? यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। ब्रह्मपुत्र नदी यहीं से भारत में एंट्री करती है। ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी इसी darre से, इसी darre से भारत में प्रवेश करती है। इसी darre से भारत में प्रवेश करती है। ब्रह्मपुत्र नदी इसी darre से भारत में प्रवेश करती है। ब्रह्मपुत्र नदी एंटर्ड फ्रॉम this pass, कहां पे? In India. यह अरुणाचल प्रदेश से किसको जोड़ता है? तिब्बत को। यह अरुणाचल प्रदेश से तिब्बत को जोड़ता है, अरुणाचल प्रदेश से तिब्बत को जोड़ता है। ठीक है जी, ये सवाल तो यांगयुप से आते हैं। क्या क्या चीज, दो सवाल मैंने बताए। ब्रह्मपुत्र नदी इसी darre से भारत में प्रवेश करती है और आंध्र प्रदेश से तिब्बत को जोड़ता है। ठीक है, अगले darre की मैं बात करता हूं। अगला नेक्स्ट दर्रा कौन सा लगा लेते हैं हेडिंग, दीफू दर्रा। दीफू दर्रा, दीफू darre की बात कर लेते हैं। दीफू दर्रा, इसकी बात कर लेते हैं दीफू darre की। तो दीफू दर्रा क्या है? ये भारत, म्यांमार और चाइना के बॉर्डर पर है। कहाँ कहाँ? इंडिया, म्यांमार और चाइना। इंडिया यह है भारत, म्यांमार और चीन, इन तीनों देशों की सीमा पर है। इन तीनों देशों की सीमा पर है। भारत के और म्यांमार के बीच विवादित है, ये विवादित है भारत और म्यांमार के बीच। अधिकार किसका है इस पर? भारत का अधिकार है। भारत ने इसके अपने अधिकार क्षेत्र में ले रखा है दीफू darre को। भारत और म्यांमार के बीच में ये विवादित है और तीनों देशों की सीमा पर है, कब्जे में भारत के में। ठीक है, बोमला और बोमडीला पे आ जाओ। बोमला एंड बोमडीला एक साथ कंप्लीट करते हैं। बोमला एंड बोमडीला, बोमला एंड बोमडीला दर्रा, बोमला तथा बोमडीला पास की बात करते हैं। ये भी क्या करते हैं, अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि it connects Arunachal Pradesh to Lhasa, it connect Arunachal Pradesh to Lhasa. Lhasa क्या है? तिब्बत की राजधानी है लहासा। ठीक है भाई, याद रख लो। कैपिटल ऑफ तिब्बत, तिब्बत की तिब्बत की राजधानी, तिब्बत की राजधानी कौन सी? लहासा। लहासा क्या तिब्बत की राजधानी है। आंध्र प्रदेश से लहासा को जोड़ता है। लहासा क्या चाहिए? तिब्बत की राजधानी है, तिब्बत की राजधानी है लहासा। बोलो क्लियर है? कैपिटल ऑफ तिब्बत है। इतना लिख लिया आप लोगों ने? अरुणाचल प्रदेश का लिख लो जल्दी से, हो गया यहीं पे। आगे बढ़ेंगे फिर नेक्स्ट पे। जल्दी से लिखो, जल्दी से, स्पीड में, स्पीड में लिखो, स्पीड में, स्पीड में, स्पीड में लिखो। हो गया, जल्दी लिखो, जल्दी हटा दें। चलिए अब मैं थोड़ा सा दक्षिण भारत में कुछ darre हैं उनकी बात कर लेता हूं, उसी के साथ फिर ये खत्म हो जाएगा। दक्षिण भारत के दर्रों की थोड़ी सी बात कर लेता हूं और उसी के साथ खत्म हो जाएगा। दक्षिण भारत के दर्रों की बात कर लेता हूं, सुनो अब ध्यान से, सब लोग सुनो ध्यान से।
ठीक है जी, मैं करता हूं दक्षिण भारत के दर्रों की बात आपसे। तो यहां पे मुंबई है, मुंबई, यहां पे नासिक, नासिक, यहां पुणे, मुंबई मैंने लिख दिया है मुंबई, ठीक। यहां पे नीलगिरी पर्वतमाला, नीलगिरी, नीलगिरी, नीलगिरी से नीचे कौन सी? अन्नामलाई, अन्नामलाई, ठीक है। अन्नामलाई से फिर नीचे कौन सी आ जाएगी? इलायची पर्वतमाला यानी कोडरमम, कोडरमम, कोडरमम। और कोडरमम से नीचे कौन सी आ जाएगी? तो ये आ जाएगी नागरकोल, नागर नागरकोल आ जाएगी, ठीक है साहब। तो यहाँ पे कुछ darre हैं, एक तो यहाँ मुंबई के और नासिक के बीच में एक दर्रा है, एक यहाँ पे दर्रा है, एक यहाँ पे दर्रा है और एक यहाँ पे दर्रा है। इन सब की मैं आपसे बात कर लेता हूँ, इन सभी दर्रों की मैं बात कर लेता हूँ। तो पहले तो इसकी बात कर लेते हैं। मुंबई से नासिक को जोड़ता है यह, मुंबई से नासिक को जोड़ता है, मुंबई से नासिक को कौन सा? थालघाट, थालघाट दर्रा, थालघाट पास यानी कि थालघाट दर्रा, थालघाट दर्रा क्या करता है? It connect, यह किससे? मुंबई से नासिक को जोड़ता है, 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 ठीक है जी। ये कौन सा है? ये वाला मुंबई से पुणे को जो जोड़ता है, इसका नाम है भोरघाट, भोरघाट दर्रा, भोरघाट पास, भोरघाट पास मतलब भोरघाट दर्रा। भोरघाट darre के बारे में सुनिए ध्यान से, भोरघाट darre के बारे में सुनो भैया। यह क्या करता है? यह मुंबई से पुणे को जोड़ता है, यह मुंबई से मुंबई से पुणे को जोड़ता है, मुंबई से पुणे को जोड़ता है, ठीक है जी। इस पे आ जाओ, नीलगिरी से अन्नामलाई को जो जोड़ता है, इस पे आ जाओ। इसका क्या नाम है? इसका नाम है पालघाट, पालघाट पास यानी कि पालघाट दर्रा। पालघाट darre की बात करते हैं आपसे, पालघाट darre की। पालघाट दर्रा क्या करता है? यह नीलगिरी से अन्नामलाई को जोड़ता है, यह नीलगिरी से अन्नामलाई को, अन्ना मलाई को जोड़ता है। और इसकी बात करें तो ये सिनकोट दर्रा, सिनकोट पास, सिनकोट पास, सिनकोट दर्रा क्या करता है? सिनकोट दर्रा, देखो मैपिंग से क्या आपको पूरा रट जाता है, आपको इसको अपनी तरफ से इसको जो है बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैपिंग दिमाग में बन जाती है तो सब चीज़ याद हो जाती है। यह क्या करता है? कोडरमम से नागरकोल को जोड़ता है, कोडरमम से नागरकोल को, नागरकोल को जोड़ता है। कोडरमम से किसको जोड़ता है? नागरकोल को जोड़ता है। बोलो समझ में आ रहा है? ठीक है। एक और दर्रा यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ। यहाँ पे राजस्थान में अरावली पर्वतमाला है, अरावली पर्वतमाला, अरावली पर्वतमाला के बीच में यहाँ पे एक दर्रा है जिसको क्या कहते हैं? गोरान घाट। गोरान घाट दर्रा कहाँ पे? तो अरावली पर्वतमाला में है, अरावली पर्वतमाला में है। बोलो इतना क्लियर हो रहा है आपको? ये darre सारे के सारे समाप्त हो गए, सारे के सारे darre इसी के साथ में समाप्त हो गए। एक बार लिखो इसको, मैं सामने से हट जाता हूँ। एक बार जल्दी से सारे के सारे लोग इसको लिख लो, कोई भी डाउट आपका नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छे तरीके से मैंने क्लियर कर दिया। थालघाट क्या करता है? मुंबई से नासिक को जोड़ता है, ठीक है, मुंबई से नासिक को जोड़ता है। फिर मैंने भोरघाट बताया आपको क्या करता है, मुंबई से पुणे को। पालघाट क्या करता है? नीलगिरी से अन्नामलाई को। और सिनकोट क्या करता है? कोडरमम से कोडरमम से नागरकोल को जोड़ता है। मैंने क्या बताया, गोरान घाट कहाँ पे? तो गोरान घाट जो वो अरावली पर्वतमाला में, ठीक है। ये बात भी मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया। सबका क्लियर बोलो, कोई डाउट तो नहीं है? चलो तो इसी के साथ में आज की क्लास से आपसे विदा लेते हैं। सब लोग मेहनत से पढ़ते रहिए, ध्यान से पढ़ते रहिए, बहुत इत्मीनान से, बहुत प्यार से, बहुत आसान चीज़ें हैं, कुछ भी कठिन नहीं है। जब आप सरल सरल सारा सारे का सारा सरल पढ़ लेंगे तो कठिन कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है। चलो अब यहाँ से आगे कल मुलाकात करेंगे नए टॉपिक के साथ में, ठीक है। अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।